हेलो गाइस कैसे हैं आप सब हमारे यूटिब चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है फिंट्स मैं हूँ नन्दिता फिंट्स आजकल सीजन चेंजिस हो गए हैं और मौसम अब काफी हद तक बदल चुका है सर्दियां बिल्कुल अपना रंग छोड़ चुकी हो और गर्मियों का सीजन पूरी तरह से आ गया है ऐसे में एक इंग्रीडियंट है जो गर्मियों में बहुत ज़दा पॉपलर्ली यूज होता है क्योंकि बहुत बेनिफीशल भी होता है क्योंकि गर्मियों में दूल मिटी बहुत ज़दा होती है पॉल्यूशन से हमारी स्कीन पे जो पॉर्स होते हैं बिल्कुल फ्लॉग हो चाते हैं और बहुत ज़दा वो स्कीन पॉब्लम्स को पैदा करते हैं इसमें जो मेसिक इंग्रीडियंट मैं यहाँ पर जिसकी बात कर रहे हूं वह मुलतानी मिटी मुलतानी मिटी पाउडर यह मेरे पास औरिगेंज के हैं तो आपको यह यह भी आप लेना चाहिए और लाइ ले सकते हैं तो चंक्स में आप सबको सोग करके आपके चैरे को बिल्कुल क्लीर और क्लीर बनाती है इसका एक सिंपल सा पैक हाज हम बनाएंगे तो इसके लिए यह इसके लिए 1 टेबर स्पून के में पास मुलतानी मिटी पाउडर है इसका में भर कर डाल रहे हूं इसके अंदर फिर जादे चीजे हमें सिर्फ चुनिंदा चीजे हैं जो आपके घर में अवलेबल होंगी होंगी क्योंकि लॉक्ट डाउन चल रहा है और बहुत ही लिमिटेट से इंग्रेडियन इसलिए मैंने यहां पर यूज़के हैं ताकि आपको किस तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो इसके अंदर सबसे पहले यह थोड़ा सा मेरे पास गुलाब जल है हाफ टेबल स्पून यह भी चाहरे को ठंड़क पहुचाने के लिए के रिफ्रेश लूंग लिखने के लिए बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है क्लिंजर है गर्मियों में तो खासकर इसका बहुत ही इसका इस्तिमाल किया जाता है यह फ्रेंट्स मेरे पास लेमन है लेमन भी आपके घर में जरूर अफलेबल होगा इसकी फ्रेंट फोर तो फाइव ड्रॉफ टार रहे हूं यह दाग दूबो को मिटाने का काम करता है एक फेरनस आपकी स्किन पर लेकर आता है लेकिन अगर यूज कर चुके हैं और आपको स्किन को सूप नहीं करता है तो आप इसको वाइट भी कर सकते हैं लासली फ्रेंट्स मैं इसमें यह वन टेप स्पून में पस दही है यानि कॉर्ट बस यह सभी चीजे मैंने यहां पर डाली है मैं इमीद कर दूए सभी चीजे आपके घर मे मैंने रखी है इसके अपनी सी लेयर एक फाइन सी लेयर आप अपनी चेहरे पर लगा लीजिए और इसको लगबग 15 मिनिट तक आप लगांके रखेगा उसके बाद नहीं टैफ वाटर से हलके हलके इसको मलते हुए आप वाश कर लीजगा फ्रेंट्स बहुत ही आपको इसक लगाने के बाद अपनी चेहरे पर एक फ्रेशनेस लगेगा आपको अपनी चेहरे बिल्कुर क्लियर लगेगा इसको आप चाहने तो रेगुलर भी लगा सकते हैं कोई गर्मी आच चुकी हैं बेजी तक आप मुलतानी मिट्टी को किसी भी टाइम किसी भी तरह से इस्तवा जरूर कीचेगा थैंक्स फर वाचिक नन्यवाद